Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। ठीक है, चलिए आज हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जो कि हमारा Blood relation. ठीक है, Blood relation आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। Blood relation होता क्या है? Blood relation होता है हमारा रक्त संबंध। ठीक है, रक्त संबंध होता है, वो हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ठीक है, कि हमारा किसके साथ क्या रिश्ता रहता है उसे हम जानेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप लोगों को कुछ बेसिक बातें सिखाऊंगी, कुछ बेसिक बताऊंगी कि ये होता क्या है, इसमें किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने मार्क्स तक के पूछे जाते हैं, किस टाइप के Blood relation होते हैं, हमारा हमारी फैमिली मेम्बर्स के साथ क्या रिश्ता है। ठीक है, Blood relation में हम ये सब आज पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखा है Blood relation. Blood, Blood relation में सबसे पहले आएगा हमारा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन पे तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला आता है पजल फॉर्म, दूसरा आता है हमारा कोडेड फॉर्म, तीसरा आता है हमारा इंडिकेटिंग। ठीक है, पहला पजल फॉर्म आएगा तो पजल फॉर्म जो रहता है एग्ज़ाम में वो एक से दो लाइन का क्वेश्चन दिया रहेगा, एक से दो से तीन लाइन का क्वेश्चन दिया रहेगा। उसमें आप लोगों को सिंपल बोला रहेगा कि A is mother of B, B is sister of C, ऐसा करके कुछ भी लिखा रहेगा। ठीक, ए बी की मम्मी है, बी सी का भाई है, ऐसा कुछ भी लिखा रहेगा। उसको हमें सॉल्व करना होगा। फिर ये एक से दो से तीन क्वेश्चन पूछेगा, वो हमें बताना होगा। ठीक है, आप लोगों को मैं बता दूं कि Blood relation, अगर हम बैंकिंग के एग्ज़ाम की बात करें तो Blood relation में हमेशा कितने कितने मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्री एग्ज़ाम की बात करूं मैं तो एक से तीन मार्क्स तक के, और अगर मैं मेंस की बात करूं तो मेंस में पूछे जाते हैं मेरे फाइव मार्क्स के। ठीक है, इतने मार्क्स के एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। तो पज़ल फॉर्म का मैंने आपको बता दिया। पज़ल फॉर्म अगर एग्ज़ाम में हमारा प्री एग्ज़ाम में पूछा जाएगा तो कितने मार्क्स का आएगा, एक से तीन मार्क्स का। और प्री एग्ज़ाम में ये बहुत ही इजी लेवल पे आता है। इसका जो सेंटेंस दिया रहता है हमारा, लाइन जो लिखी रहेगी वो डेढ़ लाइन में ख़त्म हो जाता है। ठीक है, हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे जो लाइन दी रहती है वो एक से डेढ़ लाइन में हमारी ख़त्म हो जाती है। ठीक है, और इससे एक से तीन क्वेश्चन पूछ सकता है। अगला आता है हमारा कोडेड फॉर्म। कोडेड फॉर्म क्या रहता है, जैसे मैंने बोल दिया A has B, A has B का मतलब लिखा रहेगा बाजू में कि A is father of B, ठीक है। ए क्या है, बी का पापा है, ठीक है। A is father of B ऐसा लिखा रहेगा। इसका मतलब क्या होगा, कहीं भी, भी अगर क्वेश्चन में दे दिया P hash Q divided by R at the rate S, ऐसा कुछ दे दिया, मतलब मैं क्या समझूंगी इस क्वेश्चन को, मैं कैसे करूँगी, मुझे कोड में दिया हुआ है हैश का मतलब है A is father of B, मतलब P is father of Q. Hash का मतलब है ए क्या है, पिताजी हैं बी के, तो इसमें क्या हो जाएगा, पी हो जाएंगे पिताजी किसके, क्यू के, ठीक है। P is father of Q ऐसा दिया रहता है। ऐसे आप लोगों को कोड करके कुछ कुछ दिया रहेगा जिसका मतलब हमें साइड पे वहाँ पे लिखा रहेगा, उसको हमें उसकी हेल्प से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। अगला दिया है हमारा इंडिकेटिंग। इंडिकेटिंग क्या होता है, इंडिकेटिंग एग्जाम में, प्री एग्जाम में ही पूछा जाएगा, वो भी वन मार्क्स का ही पूछा जाएगा, इंडिकेटिंग से ज़्यादा मार्क्स का नहीं आता है, ठीक है। इंडिकेटिंग क्या होता है, जैसे मैंने बोल दिया कि हम ऐसा बोलते हैं ना, वो तुम्हारे पापा की, बुआ की, बेटी के, मामा की, ऐसा बोलते हैं ना हम, उस टाइप के क्वेश्चन को हम इंडिकेटिंग बोलते हैं, ठीक है। बाज़ार में एक लड़की मिली, वो लड़की मेरी दोस्त है, उसकी दोस्त की बहन की बेटी का मामा का चाचा का बेटा, ऐसा ऐसा कुछ कुछ बोलते हैं ना, इस टाइप के क्वेश्चन को हम बोलते हैं इंडिकेटिंग, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि कितने टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीन टाइप के, और कितने कितने मार्क्स के पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम बात करते हैं Blood relation कितने टाइप के होते हैं, मतलब हमारा किसके साथ कैसा रिश्ता होता है, ठीक है, कितने टाइप से हमारे रिश्ते हो सकते हैं। सबसे पहला लिखा है हमारा पैटर्नल। पैटर्नल मतलब पैतृक। पैतृक संबंध कैसा होगा, जैसे मैंने बोला ए क्या है, बी के पापा हैं, तो अब पैतृक संबंध कैसे होगा, बी का ए के साथ, ये तो बी का पापा हो गया, ए क्या है, बी का पापा है, तो एक तो इसका पापा के साथ हो गया, दूसरा पापा के पापा हो सकते हैं, फिर पापा के पापा हो गए तो पापा की मम्मी भी हो सकती है, पापा की मम्मी की भाई भी हो सकता है, बहन भी हो सकती है, ये सब हुआ हमारा पैतृक संबंध, ठीक है। पापा के भाई हमारे, पापा की बहन हमारे, इतने क्या आ गए हमारे पैतृक संबंध आ गए। कैसे बताया मैंने, ए जैसे बी के पापा हैं, ठीक है, तो ए क्या हो गए, अब बी का रिश्ता बताना है मुझे, पैतृक पैटर्नल कैसा हो सकता है, ए के साथ हो सकता है एक तो क्योंकि ए का पापा है, अब ए का जो भाई होगा, ए की जो बहन होगी, ठीक है, ए के भाई बहन के साथ भी बी का रिश्ता होगा, ये हमारा क्या हो गया, पैटर्नल हो गया हमारा रिश्ता। और फिर ए के जो पापा होंगे उसके साथ भी हमारा रिश्ता होगा, उसके बाद ए के जो पापा होंगे, ए की जो मम्मी होगी, ठीक है, उसके साथ भी हमारा रिश्ता होगा। तो ये क्या हो गया हमारा पैटर्नल रिश्ता, ठीक है, ये दादा रहेंगे, ये दादी रहेगी, ये क्या हो गया हमारा पैटर्नल रिश्ता, ठीक है, ये चाचा, ये हमारी आंटी, ठीक है, ऐसा हो सकता है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं दूसरा रिश्ता हमारा मैटरनल। मैटरनल मतलब मातृक। मातृक कैसा होगा हमारा, जैसे मैंने बोला अब ए क्या हो गई, बी की मम्मी हो गई, ठीक है। ए क्या है, बी की मम्मी है। तो अब मम्मी के साथ, अब बी का जो मम्मी के साथ रिश्ता है ए का, बी का रिश्ता किसके साथ है, ए के साथ। ए क्या है, बी की मम्मी है। ए क्या है, मम्मी है। किसकी है मम्मी है, बी की। तो अब मम्मी के भाई होंगे, मम्मी की बहन होंगी, मम्मी के पापा होंगे, मम्मी की मम्मी होगी, ठीक। तो बी क्या यहाँ पे आ गया मामा, यहाँ पे मौसी, ठीक है। इनके साथ ऊपर पे आ गया नाना नानी, ऐसा। तो ये क्या हो गया हमारा मैटरनल। तो एक तो हमने पढ़ा पैटर्नल, दूसरा पढ़ा हमने मैटरनल, ठीक है। ये दो हमने पढ़ ली। अब तीसरा रिश्ता क्या आता है हमारा, पार्टनर। पार्टनर के साथ हमारा कैसा रिश्ता रहेगा, जैसे ए क्या है, हस्बैंड है, किसका हस्बैंड है, बी का। ए क्या है, हस्बैंड है, किसका, बी का। ये क्या हो गई हमारी वाइफ हो गई, ये क्या हो गया हमारा हस्बैंड हो गया, ठीक है। ए हस्बैंड है, बी क्या है, वाइफ है। अब पैटर्नल रिश्ता कैसा होगा, बी वाइफ है तो बी का ए के साथ, बी ए का क्या है, हस्बैंड है। अब हस्बैंड का भाई भी होगा, हस्बैंड की बहन भी होगी, हस्बैंड की मम्मी भी होगी, हस्बैंड का पापा भी होगा, ठीक है। ये हो गया हमारा इनके साथ रिश्ता। अब वैसे ही बी का आ गया, ए का रिश्ता क्या हो जाएगा, बी इसकी वाइफ है, वाइफ का अब भाई भी होगा, वाइफ की अब बहन भी होगी, वाइफ की मम्मी भी होगी, वाइफ के पापा भी होंगे, ये रिश्ते हो गए। और इन दोनों के बच्चे भी होंगे, ये भी हमारा क्या हो गया, पार्टनर के साथ रिश्ता आ गया। अब इन दोनों के बच्चे हुए, मान लो ए बी का बच्चा कौन है, सी है। ए बी का बच्चा कौन है, सी है। ये क्या है, हस्बैंड है, ये क्या है, वाइफ है। सी इनका क्या है, बेटा है, मान लो सन है सी। तो अब इन दोनों का बच्चा कौन है, सी। अब सी का बच्चा है, इसकी शादी हो गई तो इसकी एक वाइफ आ गई, ठीक, वो हमारी क्या हो जाएगी, बहू हो जाएगी। इसकी वाइफ आ गई, ये बहू बन गई। अब बहू के भाई बहन भी होंगे, बहू के मम्मी पापा भी होंगे, वो रिश्ता आ गया हमारा, ठीक है। और तीसरा क्या आ गया, एक ही सी सन हो गया। अब ए बी का क्या है, एक बेटी भी है टी, तो अब इसकी जिसके साथ शादी रहेगी वो क्या हो गया हमारा, जवाई बन गया, सन इन लॉ बन गया। उसके भाई बहन, उनके मम्मी पापा, ये क्या हो गया हमारे हमारे पार्टनर के साथ रिश्ता हो गया। तीन टाइप के रिश्ते मैंने आप लोग को समझा दिए, पैटर्नल, मैटरनल और पार्टनर, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम, कुछ बातें मैं आप लोगों को बता देती हूँ। जब भी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम मेल को कैसे इंडिकेट करेंगे, जहाँ पे भी मुझे मेल पता चल गया यहाँ ये लड़का है बोल के, तो मैं उसको लिख दूँगी प्लस। जहाँ पे भी मुझे पता चल गया ये फीमेल है, ये लड़की है, तो उसे मैं लिख दूँगी माइनस। मैंने बोला A is brother of B, A is brother of B. अब यहाँ पे मुझे पता है ए क्या है, भाई है बी का, मतलब ए का जेंडर मुझे पता चल गया, ए क्या है, लड़का है, तो मैं इसे प्लस लिख दूंगी। अब बी का पता है क्या मुझे, ए भाई है बी का, बी लड़का भी हो सकता है, बी लड़की भी हो सकती है, तो मैं इसका कुछ नहीं लिखूंगी, ठीक है। एक बात ये पता चली हमें। अब मैंने बोला B is sister of A, ठीक है, बी क्या है, ए की बहन है। अब बी ए की जब बहन है तो बी क्या होगी, लड़की होगी, तो मैं माइनस लिख दूंगी, ए का मुझे नहीं पता। और हम कभी भी बॉक्स और सर्कल ये वाला हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, हम डायरेक्ट सभी को ऐसे लिख देंगे, ये लड़का ये लड़की, हम ऐसे नहीं बताएंगे ये लड़का है ये लड़की है, हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे, मैंने बोला A is brother of B, तो ए इज़ ब्रदर ऑफ ये बी हो गया, ठीक है। ए भाई है, बी का नहीं पता, मैंने बोला B is sister of A, तो बी सिस्टर हो गई ए की, ठीक है, ये पता चल गया। अब तो हम सबको सर्कल में लिख देंगे और डायरेक्ट प्लस और माइनस से सॉल्व करेंगे, ठीक है। मैंने बोला मेल और फीमेल का CONCEPT समझ में आ गया, मेल मतलब प्लस, फीमेल मतलब माइनस, ठीक है। अब मैंने बोला हस्बैंड वाइफ, हस्बैंड वाइफ को मैं कैसे इंडिकेट करूँगी, A is husband of B, ये सब आप लोग अपनी नोटबुक में नोट करते चलिएगा, ठीक है। हस्बैंड और वाइफ, ए इज़ हस्बैंड और बी, ए क्या है, बी का पति है, तो जब भी पति रहेगा, ए क्या है, पति है, तो ये प्लस हो गया, बी क्या है, पत्नी है। अब तो इससे पता चल रहा है ए पति, तो भाई अगली क्या रहेगी, पत्नी रहेगी, तो ये क्या हो गया, माइनस हो गया, ये लड़का हो गया, ये लड़की हो गया, मुझे पता चल गया ये क्या हस्बैंड है, ये क्या वाइफ है, ठीक है। अब इनके बीच में ये हस्बैंड है कि भाई बहन है, से हमें कैसे पता चलेगा, ये तो प्लस हमें पता है ये लड़का है, ये माइनस हमें पता है, तो इनके बीच हम हस्बैंड वाइफ के रिश्ते को कैसे दिखाएंगे, ऑब्लिक से, ठीक है। हस्बैंड वाइफ का रिश्ता कैसा रहेगा, ऐसा रहेगा, A is husband of B, A क्या है, बी का पति है, तो हम कैसे करेंगे, ए क्या है, बी का पति है, ये प्लस हो गया, ये लड़का है क्योंकि बी माइनस हो गया, ये क्योंकि ये लड़की है, ठीक है। इतना समझ आया, A is husband of B, A B का पति है मतलब ए लड़का है, बी लड़की है, हस्बैंड वाइफ मतलब ऑब्लिक, ठीक है। अब मैंने बोला ब्रदर और सिस्टर, ए क्या है, मैंने बोला ए क्या है, A is brother of B, A क्या है, भाई है, किसका भाई है, बी का, तो ए क्या है, भाई है, और बी का जेंडर मुझे पता नहीं, भाई बी लड़का भी हो सकता है, बी लड़की भी हो सकती है ना, हो सकता है ए और बी भाई बहन हो, हो सकता है ए और बी भाई भाई हो, ठीक है। A is brother of B, A का मुझे पता है, मैंने लिख दिया ए और बी। अब मैं कैसे बताऊंगी कि इन लोग क्या हैं, भाई बहन है, तो इन लोग आ जाएंगे ऐसे, ठीक है, ये आ जाएंगे, ये ए आया मेरा, ये बी आया, और ये दोनों भाई बहन है। ए की जैसे ए क्या है, पापा है और हाँ तीन पीढ़ी रहेंगी तो हम कैसे करेंगे, जैसे तीन चार पीढ़ी, यहाँ पे मेरे ग्रैंडफादर आ गए, उनकी वाइफ आ गई मेरी ग्रैंड मदर, ठीक है, ये एक पीढ़ी हो गया। अब इसके नीचे दूसरा आएगा तो हम एक लाइन कर देंगे, उससे हमें पता चल गया ये मेरे पापा आ गए और ये मेरी मम्मी आ गई, ठीक है। ये ऑब्लिक से पता चला हस्बैंड वाइफ, और इनसे पता चला हमारे ये इनके बेटे हैं, ठीक। अब इतना आ गया, इसके बाद वापस से ऐसे आ जाएगा, ये क्या आ गई, मैं आ गई, ठीक है, ये क्या आ गई, मैं आ गई। मेरे बाद क्या आ जाएगा, ये मुझे पता चल गया मैं हूँ। मेरे बाद क्या आ जाएगा, मेरे बच्चे आ जाएंगे, सन और डॉटर आ जाएंगे, ठीक है। तो कैसा चलेगा ये, ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर, उनके नीचे फादर और मदर, उनके नीचे उनके बच्चे सन और डॉटर, उनके नीचे हम खुद, हमारे नीचे हमारे सन और डॉटर, ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर, फादर और मदर, यहाँ पे हम खुद रहेंगे, यहाँ पे आप खुद रहोगे, आपके नीचे आपके सन और डॉटर आ जाएंगे, ठीक है। इतनी बात समझ आई। मेल मतलब प्लस, फीमेल मतलब माइनस, हस्बैंड वाइफ मतलब ऑब्लिक, भाई बहन मतलब ऐसे, ठीक है, हस्बैंड वाइफ मतलब ऑब्लिक, भाई बहन मतलब ऐसे, इससे दर्शाएंगे हम भाई बहन को। और सेम उस सेम रो में रहते हैं ना, हस्बैंड वाइफ सेम रो में, भाई बहन सेम रो में, ठीक है, सेम एक ही पंक्ति पे रहेंगे लोग, ठीक है। ब्रदर सिस्टर हस्बैंड वाइफ ये सब समझ में आ गया। अब मैंने बोला ए क्या है, पापा हैं सी के, बी क्या है, मम्मी है सी की, सी के पापा ए हैं, सबको हमने सर्कल में लिख लिया। सी के पापा ए हैं मतलब पापा हैं तो ऊपर जाएंगे, ये पापा हमसे बड़े हैं तो पापा क्या आ जाएंगे, पहले आ जाएंगे, और पापा हैं तो प्लस आ गया। और सी क्या है, बी क्या है, सी की मम्मी है, बी मम्मी है मतलब माइनस आ गया क्योंकि ये लड़की है, और बी मम्मी है सी की मतलब ए की क्या हुई, वो पत्नी हो गई, तो हमने ऑब्लिक कर दिया। अब सी का भाई कौन है, डी, सी का भाई कौन है, डी। तो अब सी का भाई है मतलब लड़का है डी, और भाई बहन का रिश्ता सेम आ गया ऐसे, ये प्लस ये बी माइनस मतलब ये लड़का ये लड़की, ये आ गया मेरा सी, ये आ गया मेरा डी, ये आ गया मेरा भाई, ठीक है। अब इनके नीचे इनके बच्चे आएंगे तो फिर इनके नीचे हम ले लेंगे ये इनका बच्चा, ये इनका बच्चा, ये इनके बच्चे की पत्नी, ये इसके बच्चे की पत्नी, ये इसकी पत्नी, ये इसकी पत्नी, ठीक है, ऐसे हम ले लेंगे। इतना समझ में आया रिश्ते कैसे कैसे होते हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे, आपका रिश्ता आपकी फैमिली मेम्बर्स के साथ कैसा होता है, हम इसे कैसे लिखेंगे। तो चलिए बात करते हैं हम सबसे पहले इसकी, क्या बोल रहा है, फादर्स की फादर और मदर्स के फादर, मतलब पापा के पापा, पापा के पापा क्या हो जाएंगे हमारे, पापा के पापा क्या हो जाएंगे हमारे दादाजी, पापा की मम्मी क्या हो जाएगी हमारी दादी, ठीक है, ये समझ आ गया।
ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर। अब क्या रहेगा, मम्मी के पापा क्या हो जाएंगे, मम्मी के पापा क्या हो जाएंगे हमारे नाना जी, और मम्मी की मम्मी क्या हो जाएगी हमारी नानी जी, ठीक है। तो मतलब ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर, इंग्लिश में हम सेम बोलते हैं ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर, ठीक है। अगला है हमारा फादर के भाई, फादर के भाई मतलब ये हम हैं, ये हमारे पिताजी हैं, इनके भाई, इनके भाई क्या हो जाएंगे हमारे अंकल हो जाएंगे, ठीक है। चाचा ताऊ कुछ भी हो सकते हैं, तो ये हमारे क्या हो गए अंकल हो गए। और इनकी वाइफ क्या हो गई हमारी आंटी हो गई, चाची ताई कुछ भी हो सकती है, वो क्या हो गई हमारी आंटी हो गई, ठीक है। वैसे ही ये हम हैं, ये हमारे मम्मी हैं, मम्मी की भाई क्या हो गए हमारे मामा जी हो गए, मामा जी मतलब अंकल हो गए। इनकी वाइफ हमारी मामी हो गई, मतलब क्या हो गई हमारी आंटी हो गई, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं, पापा की बहन हमारी आंटी, मम्मी की बहन हमारी आंटी, पापा के भाई हमारे अंकल, मम्मी के भाई हमारे अंकल, पापा की मम्मी हमारी ग्रैंड मदर, मम्मी की मम्मी भी हमारी ग्रैंड मदर, पापा के पापा हमारे ग्रैंडफादर, पापा मम्मी के पापा भी हमारे ग्रैंडफादर, ठीक है। जब भी आप Blood Relation पढ़े कोशिश करिएगा कि इसे आप हमेशा खुद के ऊपर से लेके सॉल्व करें। खुद के ऊपर से कैसे, जैसे कहीं पे भी अब मैंने बोला पापा के पापा मतलब मेरे पापा के पापा मेरे क्या लगे दादाजी, आप हमेशा अपने आप को उस जगह रख के इसे सॉल्व कर कीजिएगा, ठीक है, इस चैप्टर को। अगला आया हमारा सन की वाइफ, मतलब मेरी, ये हम हैं, हमारे बेटे की पत्नी हमारी क्या हो गई बहू, मतलब डॉटर इन लॉ, ठीक है। अब आई ये हम आ गए, ये हमारी क्या आ गई बेटी आ गई, हमारी बेटी का पति हमारा क्या हो जाएगा दामाद, जिसे क्या बोलते हैं हम सन इन लॉ, ठीक है। अगला आया हमारा ब्रदर की पत्नी, मतलब ये हम हुए, ये हमारे भाई की पत्नी हमारी क्या हो गई भाभी हो जाएगी, जिसे हम क्या बोलेंगे सिस्टर इन लॉ, ठीक है, सिस्टर इन लॉ ये हमारी हो गई। हमारा क्या है सिस्टर्स हस्बैंड, मतलब हमारी बहन का ये हम हो गए, ये हमारी बहन हो गई, ये हम हो गए, ये हम हो गए, ये हमारी बहन हो गई। हमारी बहन का पति हमारा क्या हो जाएगा ब्रदर इन लॉ, ठीक है, हमारी बहन का पति हमारा क्या हो जाएगा ब्रदर इन लॉ। वैसे ही हस्बैंड की सिस्टर, ये हम हुए, ये हमारा हस्बैंड हुआ, हमारे ये हम हुए, ये हमारा हस्बैंड हुआ, हमारे हस्बैंड की बहन, ठीक है, ये मैंने बताया था ना, ऐसे लिखते हैं भाई बहन, ये ऐसे लिखते हैं हस्बैंड वाइफ को, ठीक है। हमारे हस्बैंड की बहन हमारी क्या हो जाएगी सिस्टर इन लॉ, ननंद बोलो पर इंग्लिश में हम इसे क्या बोलेंगे सिस्टर इन लॉ। वैसे ही हम ये हम हुए तो हमारी पत्नी हुई है, पत्नी की बहन क्या हो जाएगी हमारी सिस्टर इन लॉ, पति की बहन भी सिस्टर इन लॉ और पत्नी की बहन भी सिस्टर इन लॉ। अगला है हमारा हस्बैंड का भाई, हस्बैंड का भाई हस्बैंड्स ब्रदर क्या हो जाएगा हमारा, ये हम हुए, ये हमारा हस्बैंड हुआ, हस्बैंड का भाई क्या हो जाएगा हमारा ब्रदर इन लॉ, ठीक है। वैसे ही ये हम हुए, ये हमारी वाइफ हुई, तो वाइफ का भाई क्या हो जाएगा हमारा ब्रदर इन लॉ। हम हमारे हस्बैंड का भाई ब्रदर इन लॉ, हम हमारी वाइफ का भाई ब्रदर इन लॉ, ठीक है। हम हुए हमारे हस्बैंड का भाई ब्रदर इन लॉ, हम हुए हमारी वाइफ का भाई ब्रदर इन लॉ, ठीक है। अगला है हमारा ब्रदर और सिस्टर का सन, ठीक है। ये हम हुए, ये हमारा भाई है, हमारे भाई के बच्चे जब वो लड़का रहेगा तो क्या हो जाएगा नेफ्यू, जिसे हम बोलते हैं भतीजा, ठीक है। ये हम हुए, ये हमारी सिस्टर हुई, हमारी बहन हुई, इसका बेटा भी हमारा क्या हो जाएगा नेफ्यू। हम हमारे भाई बहन का बच्चे हमारे भतीजा, ठीक है। भतीजा भतीजी हो सकते हैं, तो लड़का रहेगा तो भतीजा मतलब नेफ्यू, और अगर ये लड़की हो गई तो ये क्या रहेगी नीस, ठीक है। हम रहे, हमार हम है ये, हमारे साथ हमारे भाई हो या बहन हो, भाई बहन का लड़का क्या हो जाएगा नेफ्यू भतीजा, भाई बहन की बेटी क्या हो जाएगी नीस भतीजी, ठीक है। अगला है हमारा ग्रैंडसन और ग्रैंड डॉटर्स की डॉटर, मतलब ये हम हैं, ठीक है। ये हमारी आ गई बच्चे, अब ये हमारे आ गए ग्रैंडसन, ठीक। ये हम आए, ये हमारे बच्चे आए, हमारे बच्चे के बच्चे क्या हो गए हमारे ग्रैंडसन और ग्रैंड डॉटर हो गए, ठीक है। अब इनके बच्चे, अगर ये लड़का है तो इसे हम क्या बोलते हैं पर पोता बोलते हैं, तो उसे इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं ग्रेट ग्रैंड डॉटर, ठीक है। ग्रेट ग्रैंड सन बोल देंगे लड़का है तो, और अगर ये लड़की हो गई तो इसे परपोती बोल देते हैं, जिसे हम बोलेंगे ग्रेट ग्रैंड डॉटर। लड़का है तो ग्रैंड ग्रेट ग्रैंड सन, लड़की है तो ग्रेट ग्रैंड डॉटर, ठीक है। ग्रेट वर्ड जुड़ जाता है, परपोता बोलते हैं जिसे हम, उसमें पोता है, ये परपोता हो गया मतलब ग्रेट ग्रैंड सन आ गया, ठीक है। ये लिखते हैं हम ग्रेट, फिर ग्रैंड, फिर सन, ठीक है। अगला आता है हमारा लास्ट आंट अंकल सन और डॉटर, मतलब ये हम हुए, हमारे पापा हुए या मम्मी हुई, ठीक है। उनके जो भाई हुए या बहन हुई उनके बच्चे, मतलब ये क्या हो गए हम कज़न हो गए, ठीक है। लड़का हो या लड़की हो, लड़का हो या लड़की हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे आंटी अंकल के भाई बहन क्या हो जाएंगे कज़न हो जाएंगे हमारे, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि हमारा किसके साथ कैसा रिश्ता रहता है। ये मैंने आप लोगों को सिर्फ एक छोटी सी झलक दिखाई है, क्योंकि ये रिश्ते तो सब पहचानते ही हैं, बस हम इसे अपने पढ़ाई में कैसा बोलेंगे ये मैंने बता दिया, ठीक है। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे Blood relation पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको छोटी छोटी पजल्स वाली Blood relation करना बताऊंगी, उसके बाद कोडेड पढ़ेंगे हम, उसके बाद हम इंडिकेटिंग पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले पज़ल पढ़ेंगे। पज़ल वाले में भी पज़ल फॉर्म में दो से तीन लाइन की रखती रहती है, इसकी मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करवाऊंगी खूब सारी, और इससे हम पता चल जाएगा कि क्या-क्या होते हैं। इसके लिए दो वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, हु और इज़, इसे भी हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। कल सबसे स्टार्टिंग में मैं आप लोगों को इसका यूज़ बताऊंगी, उसके बाद हम हमारे क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आज की क्लास हम यहाँ पे एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. और आपको ये क्लास कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और जितना हो सके इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and.